हेलो दोस्तों, स्वागत है यूट्यूब चैनल में। आज मैं लेकर आया फिर से एक न्यू वीडियो। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक तो मार्केट के अपडेट के बारे में, और मैं कुछ आपको ऐसे दो कॉइन बताने वाला हूँ जो कि अभी के टाइम में अंडर वैल्यू के अंदर है और आपको यहाँ से टू एक्स से लगाकर थ्री एक्स तक इजीली ये प्रॉफिट हो सकता है। और इस जो रैली के अंदर, इस बुल रन के अंदर आप इनसे अच्छा खासा प्रॉफिट ले सकते हो। और काफ़ी लोगों के मन में ये क्वेश्चन चल रहा है कि यहाँ पे जो एल्ट सीजन है वो शुरू हो चुका है या नहीं हो चुका है, उसका क्या चल रहा है, उसके बारे में भी इस वीडियो में आपको कवर करूंगा। और मार्केट काफ़ी थोड़ा कंफ्यूजिंग में चल रहा है कि मार्केट अब किस और यहाँ पे मूव ले सकता है, क्योंकि मार्केट थोड़ा यहाँ से फ्लक्चुएशंस हो रहा है लेकिन वो कम ही कम हो रहा है, तो उसका भी आपको बताऊंगा। और बोलना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल के न्यू व्यूअर्स हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। लास्ट की वीडियो मैंने आपको डब्ल्यू आर एक्स कॉइन के ऊपर बताया था कि क्या क्या डब्ल्यू आर एक्स के अंदर हो सकता है और क्यों यहाँ पे ये अच्छी खासी ग्रोथ क्यों नहीं दिखा रहा है, वो सब मैंने आपको क्लियर किया था। और पिछली जो मैंने वीडियो थी जिसमें छह कॉइन बताए थे जो कि अपना ऑल टाइम हाई ब्रेक करने वाले, मेक श्योर वो चेकआउट कर देना। अगर चेक की होगी तो अभी भी यहाँ पे अच्छा खासा आप यहाँ पे प्रॉफिट में हो गए। और बोलना चाहूँगा हमारे एक telegram channel, telegram channel में वीडियो से रिलेटेड जितना भी अपडेट होगा वो आपको हमारे telegram channel पे मिलेगा, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, पूरा का पूरा फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो पहले तो हम बात करने वाले हैं मार्केट के अपडेट के बारे में कि मार्केट अब किस और यहाँ पे मूव ले सकता है। तो मैंने यहाँ पे bitcoin का चार्ट यहाँ पे ओपन कर दिया है और फोर आवर की कैंडल्स को लेके रखा हुआ है। तो आपको इजीली यहाँ पे ये दिख रहा होगा। तो एक बार मैं इसको आपस एक छोटा करके दिखा देता हूँ, जिसके कारण आपको पूरा इजीली यहाँ पे ये दिख जाएगा। आप सभी लोगों को पता है कि ये पैरेलल चैनल के अंदर रन कर रहा था, फिर यहाँ से ये ब्रेक हो चुका है। ब्रेक होने के बाद कुछ इस टाइप से हमें ये दिख रहा है। तो ये काफ़ी लोगों के क्वेश्चंस हैं कि ये क्या अभी साइडवेज चलने वाला है या यहाँ से ये टूट के नीचे आ सकता है। तो bitcoin का एक जो मेजर रेजिस्टेंस है जो कि 50,500 के आसपास में ये जो रेजिस्टेंस है 50,500 का ये जो रेजिस्टेंस है इसको पहले भी 23 अगस्त को यहाँ पे टच किया था, फिर उसके बाद वापस यहाँ पे डाउन ट्रेंड हमें देखने को मिला, फिर यहाँ पे इसने एक सपोर्ट लिया, ये जो यहाँ पे सपोर्ट मिल चुका था इसको 46,900 के पास, फिर वापस वहाँ से पुल बैक लिया अच्छा खासा, फिर वापस उस सपोर्ट पे आया, मतलब कि ये एक इतना मेजर सपोर्ट का यहाँ पे रोल अभी यहाँ पे कर रहा है। अब दूसरी बात हो जाती है कि इस सपोर्ट को वापस ये जो रेजिस्टेंस देख रहे हैं इसको यहाँ पे बार बार टच कर रहा है। जैसे कि अभी यहाँ पे टच किया था तीन सितंबर को, यहाँ पे देख सकते हैं एक बार और टच किया, फिर सेकंड टाइम जो सेकंड कैंडल बनी फोर आवर की उसमें भी इसने टच किया, फिर दो तीन कैंडल यहाँ पे गैप हुआ, फिर वापस इसने 50,500 को यहाँ पे टच किया। तो मतलब बार बार ये जो रेजिस्टेंस है वो यहाँ पे टच किया जा रहा है और यहाँ पे कुछ ब्रेक किया था लेकिन यहाँ पे ये वीक बनी है तो इसका हम यहाँ पे ब्रेक नहीं मानेंगे। तो जब भी किसी कॉइन अगर सपोर्ट या किसी रेजिस्टेंस को यहाँ पे बार बार यहाँ पे जैसे टच करता है, जैसे इस रेजिस्टेंस को बार बार यहाँ पे टच कर रहा है, तो इसका ये मतलब है कि ये जो रेजिस्टेंस है अब ये वीक पड़ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे यहाँ पे भी रिजेक्शन मिल चुका था, यहाँ पे भी रिजेक्शन मिल चुका है, यहाँ पे भी तीन चार बार यहाँ पे इसको रिजेक्शन मिल चुका है। तो अब ये जो रेजिस्टेंस है अब इसके लिए बहुत ही यहाँ पे वीक पड़ चुका है। और अभी अब ऐसे देखा जाए कि अब ये किस और यहाँ पे मूव ले सकता है, तो अभी मैं आपको एक बार इसका एक पैरेलल चैनल बना के दिखाऊंगा जिसके कारण आपको ईजिली यहाँ पे एक्सप्लेन हो जाएंगे। तो यहाँ से मैं एक पैरेलल चैनल बनाता हूँ, ये देख सकते हैं इस टाइप से। तो अभी ये मतलब एक साइड वाइज मूव के अंदर आ चुका है, मतलब कि पहले तो एक चल रहा था इस, इस चैनल के अंदर ये रन कर रहा था, अभी अगर देखते हैं तो हम ये हमें इस अलग चैनल के अंदर ये रन करना शुरू कर दिया है। अब दूसरी बात ये कि अभी जो bitcoin है इस एरिया के अंदर फ्लक्चुएशंस हो रही है, ठीक है। ये जो है 50,500 और नीचे का अगर ये एरिया देखा जाता है तो 49,500 के आसपास यहाँ पे ये फ्लक्चुएशंस ले रहा है, जो फोर आवर की कैंडल में हम यहाँ पे देख रहे हैं। तो इस, इस एरिया के अंदर ये साइड वाइज मूव करता रहेगा। हो सकता है ये दो या तीन दिन देखने को मिल सकता है या एक या दो दिन और यहाँ पे देखने को मिल सकता है। और अगर आज की अगर कैंडल इसके ऊपर अगर क्लोज हो जाती है, इफ जो 50,500 के ऊपर, इसके अगर इस एरिया को आज या कल यहाँ पे ब्रेक कर देता है तो फिर हमें दिखेगा ये एरिया, ठीक है। ये एक रेजिस्टेंस का काम करेगा 52,000 डॉलर के आसपास। फिर ये जो है रेजिस्टेंस जो कि इसको भी यहाँ पे ब्रेक करने का ट्राई करेगा ही करेगा, जो कि लगभग है जो कि 53,300 के आसपास का ये रेजिस्टेंस है, इसको भी ब्रेक करेगा। हो सकता है यहाँ से फिर यहाँ पे एक सपोर्ट बनाए, ये जो एरिया है, ये जो हम रेजिस्टेंस अब यहाँ पे इसको देख रहे हैं, इसको यहाँ से पुल बैक लेके इसको एक सपोर्ट बनाने का ट्राई करेंगे। जब ये सपोर्ट बन जाएगा तो फिर इसके आगे बढ़ना इसके लिए इजी हो जाएगा। ओवरऑल अगर मैं आपको पूरा सिनेरियो को इजी लैंग्वेज में समझाना चाहूँ तो मार्केट बहुत ही अच्छा यहाँ पे दिख रहा है। और मार्केट में जो जितने भी बड़े कैप के कॉइन है, मैं आपको पाथ ऑफ एल सीजन बता देता हूँ कि मैंने आपको बोला था लास्ट की वीडियो में कि bitcoin पहले मूव करेगा, उसके बाद इथेरियम मूव करेगा अच्छा सा, फिर उसके बाद लार्ज कैप वाले कॉइन है वो मूव करेंगे। तो ये फेज हमने देखने को मिल रही है अभी के टाइम पे, ये भी देखने को मिल रही है और ये भी हमें देखने को मिल रही है। लार्ज कैप वाले कॉइन अच्छा खासा यहाँ पे मोमेंट दिखा रहे हैं। और इसके बाद जो हमें देखने को मिलता है वो है एल्ट सीजन। और एल्ट सीजन में ऐसे कॉइन होते हैं जो कि जिसकी लो मार्केट कैप होती है। जैसे आपको एग्जांपल के तौर पर दिखाऊं, जिसकी जैसे सप्लाई बहुत ज़्यादा होती है और प्राइस यहाँ पे बहुत ही कम और उसकी मार्केट कैप देखें तो वो रैंकिंग बहुत ही ज़्यादा होती है, इस टाइप के यहाँ पे कॉइन होते हैं। तो आपको यही बोलना चाहता हूँ कि एल सीजन बहुत ही जल्दी यहाँ पे आने वाला है और इस सीजन में जितना पैसा बनाना है बना सकते हो। तो मैंने वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बोला था कि मैं आपको कुछ यहाँ पे दो प्रोजेक्ट बताऊंगा। तो पहला प्रोजेक्ट है EOS। इस ये प्रोजेक्ट काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट है और ये आपको अच्छा खासा यहाँ पे रिटर्न दे सकता है। अगर आपने अगर किसी भी कॉइन को यहाँ पे अगर बाई नहीं किया है तो इसको यहाँ पे बाई कर सकते हैं। और बताऊंगा इसका ऑल टाइम हाई अगर देखते हैं तो बाईस डॉलर के आसपास जा चुका है और इसकी कम्युनिटी और इसकी जो टीम है वो काफ़ी बेटर है। और हाई मार्केट कैप पे कॉइन है, जैसे कि देख सकते हैं इसकी चौंतीस यहाँ पे इसकी जो मार्केट कैप की यहाँ पे जो रैंकिंग है वो यहाँ पे दिख रही है। अगर हम इसके ग्राफ पे डिस्कस करते हैं तो आप देख सकते हैं कि ये अभी भी अच्छा खासा यहाँ से अप होता हुआ आया है। फिर यहाँ पे इसने यहाँ पे दो सपोर्ट यहाँ पे बनाया है, जिसकी अगर मैं आपको वैल्यू भी बताऊँ तो वो है फोर डॉलर से लगा फोर पॉइंट सेवन डॉलर के आसपास इसकी यहाँ पे इसकी वैल्यू आती है। और अभी इसकी जो रियल टाइम अगर देखा जाता है तो लगभग चल रहा है पाँच पॉइंट छः डॉलर के आसपास ये यहाँ पर रन कर रहा है। तो अगर आप इसको बाई करना चाहते हैं तो मैं आपको इसकी रेंज भी बता दूँ। इस रेंज के अंदर ये जो है 5.3 से लगाकर आप इस रेंज के अंदर इसको उठा सकते हैं 4.7 के बीच में। इस रेंज के अंदर आपको अगर देखने को मिलता है 5.3 से लगाकर 4.7 डॉलर के बीच में आप इसको यहाँ पे उठा सकते हैं। ये आपको अच्छा खासा यहाँ पे रिटर्न दे सकता है। इसकी प्रोजेक्ट और टीम दोनों यहाँ पे अच्छी है। अब जो आज आपको नेक्स्ट कॉइन बताना वाला जिसका नाम है पॉलीगॉन और मैटिक, और ये मैंने आपको पहले भी बता रखा है इस टॉप कॉइन वाली वीडियो में। ये ये जितनी भी जो टॉप कॉइन वाली वीडियो थी उसमें सभी में मैंने मैटिक को यहाँ पे कवर कर रखा है। मैं उस टाइम मैटिक की प्राइस बहुत ही कम चल रही थी, लगभग सौ से नब्बे रुपये के आसपास भी मैंने बताया था, और एक बार मैंने आपको तीस रुपये के आसपास भी इस कॉइन को मैंने कवर कर रखा है। तो अब आज इसकी बात करते हैं कि इसका क्या अपडेट है। ये अपना ऑल टाइम हाई इजीली यहाँ पे ब्रेक करने वाला है, ये मैंने आपको बताया। इसके यहाँ पे इवेंट आ रहे हैं पॉलीगॉन मैटिक के, और इसका एनएफटी वगैरह सब कुछ यहाँ पे आने वाला है। सो ये अपना all time high easily break करेगा। और मैं आपको बताऊँ इसका जो प्रोजेक्ट है सेम डॉट के टाइप का प्रोजेक्ट है और इससे ये एडवांस है। और डॉट की अगर आज के टाइम में अगर बात बताऊँ, अगर सर्च करके बता देता हूँ कि डॉट के टाइम में अगर इसकी प्राइस देखते हैं तो डॉट की यहाँ पे वैल्यू चल रही है बत्तीस डॉलर के आसपास, आप देख सकते हैं। और ये आने वाले टाइम में डॉट को टक्कर दे सकता है, जैसे कि सोलाना इथीरियम को यहाँ पे टक्कर दे सकता है, उसी टाइप से मैटिक कॉइन यहाँ पे पोलका डॉट को टक्कर दे सकता है। तो इसका सीधा सीधा आपको आंसर देना चाहूंगा कि ये अपना ऑल टाइम हाई को इजीली यहाँ पे ब्रेक करने वाला है, सो इस पे नजर रखना। अगर आ, आपके पास ऑलरेडी है तो इसको होल्ड रखना, आपको बहुत ही अच्छा यहाँ से रिटर्न मिलने वाला है। तो मैटिक के चार्ट पे एक बार डिस्कस कर देते हैं। और ये जो ईओएस का चार्ट है उसका आपको रेजिस्टेंस बता दो, ये जब रेजिस्टेंस टूट जाएगा तो नेक्स्ट जो टच करेंगे, ये जो रेजिस्टेंस है 5.9 के आसपास ये रेजिस्टेंस मिलता है ईओएस के अंदर। और जब ये ब्रेक हो जाएगा तो काफी अच्छा हमें यहाँ पे ये ऊपर जाता हुआ दिखेगा, लगभग 6.7 डॉलर के आसपास ये अपना यहाँ पे ब्रेक करेगा। अब मैटिक के चार्ट पे यहाँ पे एक बार डिस्कस कर लेते हैं। तो मैटिक आपको मैंने बहुत ही डीप प्राइस के अंदर बताया था, लेकिन अभी के टाइम में बोलते हैं कि ये किस प्राइस को यहाँ पे क्रॉस कर सकता है। तो अभी के टाइम में ये जो है लगभग यहाँ पे सत्रह परसेंट अभी भी यहाँ पे अप चल रहा है। और इसको अगर देखा जाता है ये मैन इसको रेजिस्टेंस मिल रहा है, जो कि लास्ट टाइम भी इसको एक सपोर्ट का काम किया था, और अब की बार ये रेजिस्टेंस का यहाँ पे अच्छा खासा यहाँ पे ये काम कर रहा है। और यहाँ पे देख सकते हैं हायर लो हायर लो ये बनाता हुआ आगे की ओर बढ़ रहा है, और ये होता है यहाँ पे अप ट्रेंड का साइन होता है। ये जो हम देखने को मिल रहा है इस टाइप से, ये जो सीन देखने को मिल रहा है हायर लो हायर लो बनाते हुए ये जा रहा है, तो ये एक अप ट्रेड का हमें साइन दिखता है। और ये अपना all time high easily break करने वाला है। हो सकता है यहाँ पे एक सपोर्ट बनाने का ये ट्राई करेंगे, ये जो मेजर सपोर्ट तो अब ये रोल करने वाला है, जो जिसकी अगर मैं आपको प्राइस दिखाऊँ तो 1.3 डॉलर के आसपास इसकी यहाँ पे प्राइस है, और अभी के टाइम में ये चल रहा है 1.7 डॉलर के आसपास ये रन कर रहा है।
और अगर किसी को अगर बाई करना है तो मेक श्योर इस रेंज के अंदर करना और डॉलर एवरेज कॉस्ट करके भी बाई कर सकते हो। जैसे कि एक बाइंग यहाँ पे लगा सकते हो, एक बाइंग यहाँ पे लगा सकते हो, क्योंकि ये ऑलरेडी यहाँ पे अप हो चुका है। तो मेक श्योर अगर इस एरिया के अंदर भी आपको अगर ये देखने को मिलता है तो आपके लिए एक अच्छी बाइंग हो सकती है। तो वो एरिया है लगभग 1.4 डॉलर के आसपास आपका ये एरिया हो सकता है, इसके आसपास 1.4 डॉलर के आसपास। थैंक यू दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक कर देना और चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और bitcoin अब यहाँ पे साइडवेज स्टेज में चलने वाला है और जब साइडवेज स्टेज में चलता है तो एल्ट कॉइन बहुत ही अच्छे यहाँ पे परफॉर्मेंस देते हैं। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर।